yogi adityanath जी से गुजारिश करूंगा और अपील करना चाहूँगा कि seema haider की एजेंसियों से जांच करानी चाहिए और ATS जांच कर रही है। इससे पहले हमें सारी एजेंसियों से जब से क्लीन चिट ना मिले, हमें नागरिकता में इतनी जल्दी नहीं करनी चाहिए। लेकिन इन चीज़ों का जरूर ख्याल रखें कि 15 अगस्त हमारे देश में आ रहे हैं और Pakistan पे ये जलते चूल्हे पे भी बैठ जाएं तो इन लोगों पे यकीन नहीं करना चाहिए, इनका यकीन नहीं होना चाहिए। लेकिन डर हमें मोहब्बत से लग रहा है, जो है seema haider मोहब्बत लेकर के आई है, मोहब्बत से कहीं हमें जख्म ना दे जाए, हमारे गांव वालों को जख्म ना दे जाए, हमारे देश को जख्म ना दे जाए। क्योंकि सेना को रिक्वेस्ट भेजने का क्या कि आप सेलिब्रिटी है। और मैं Nepal बॉर्डर को भी कहूँगा, Nepal के प्रधानमंत्री को भी कहूँगा कि आप हमारे हिंदुस्तान में जो लोगों को छोड़ देते हैं, ये हमारी सुरक्षा के लिए, हमारे देश के लिए बहुत बड़ा खतरा है। इस खतरे को देखते हुए आपको अपनी चौकसी बढ़ानी चाहिए और हमारे देश में भी सुरक्षा व्यवस्था और एजेंसियों को इस पे काम करना चाहिए।
Pakistan से आई seema haider की लव स्टोरी जो है वो पूरे सोशल मीडिया पर छाई हुई है, जहां एक तरफ उत्तर प्रदेश की ATS इस पूरे मामले पर जांच कर रही है, गांव वालों ने अपनी बहू स्वीकार कर लिया है seema haider को, जिस तरीके से लगातार खबरें सामने आ रही हैं। और वहीं seema haider का कहना है कि मुझे भारतीय नागरिकता मिल जाए तो मैं शादी और भी ज्यादा धूमधाम से करूंगी। पर इसी के साथ साथ तमाम सवाल जो है वो seema haider को लेकर भी उठ रहे हैं। तो सर, आप किस तरीके से देख रहे हैं इस पूरी कहानी को, जिसको एक नाम ये भी दिया जा रहा है कि ये प्रेम कहानी है? आपको लगता है कि ये प्रेम कहानी है या Pakistan की कोई नई साजिश?
देखिए, ये प्रेम कहानी तो नहीं कहा जा सकता और प्यार में इतनी बड़ी seema haider कुर्बानी नहीं दे सकती कि Pakistan छोड़ के कोई गदर की शूटिंग थोड़ी चल रही है कि गदर पिक्चर की शूटिंग चल रही है और गदर पिक्चर की तरह तुम नल उखाड़ के सनी देओल की तरह ले आई और तुम आ गई एक छोटे से गांव में सन्नी के साथ चार बच्चों की मां बन के। मैं नहीं मानता। मैं तो अपनी सरकार से, देश के प्रधानमंत्री आदरणीय श्री narendra modi जी से, माननीय Amit shah जी से, माननीय हमारे उत्तर प्रदेश के तेजस्वी मुख्यमंत्री yogi adityanath जी से गुजारिश करूंगा और अपील करना चाहूँगा कि seema haider की एजेंसियों से जांच करानी चाहिए और ATS जांच कर रही है। इससे पहले हमें सारी एजेंसियों से जब से क्लीन चिट ना मिले, हमें नागरिकता में इतनी जल्दी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हमारे देश की सुरक्षा का सवाल है, हमारे देश की हिफाजत का सवाल है। और <clears throat> seema haider को ना तो कुरान शरीफ की आयतें आती है, ना उसको नमाज आती है, ना उसको कलमे आते हैं, तो मुसलमान कहाँ से हो गई? तो इसमें कोई ना कोई मुझे इस Pakistan की बहुत गहरी चाल नज़र आ रही है और हमारे देश को, एजेंसियों को इसकी जांच करनी चाहिए, इनके ऊपर निगरानी करनी चाहिए। दूसरी बात, अगर seema haider इतनी सच्ची प्यार करने वाली थी, सब कुछ थी, तो वीज़ा लेकर के आती। हमारे देश में मना नहीं है। हमने अदनान स्वामी जो सिंगर हैं, हमें उन, उनको भी हमने नागरिकता दी हुई है ना हिंदुस्तान में, तो हमारे यहाँ पे मना नहीं है। हमारे यहाँ बहुत कदर है। हम Pakistan की तरह नहीं है, हम लोग हिंदुस्तान के हैं, हम हिंदुस्तान के जुबान के पक्के होते हैं। अगर आप प्यार करती हैं, आप आती इज्जत से हमारे देश के प्रधानमंत्री से, हमारे फॉरेन मिनिस्टर से प्रोसीजर करके आती तो हम ज़रूर आपको नागरिकता देते। लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि आप इसके ऊपर संज्ञान लें, क्योंकि ये ISI की एजेंट हो सकती है, हमारे देश को बहुत बड़ा खतरा मंडरा सकता है। और भावनाओं में ना बहें। मैं तो ये कहना चाहूँगा कि भावनाओं में ना बहें कि ये बहू है या जो भी है, इसका डिसीजन जब एजेंसियां ले लें, हमारी RAW ले ले, हमारे देश की IB ले ले, हमारी ATS ले ले, तब हमें इसके ऊपर डिसीजन लेना चाहिए। हमारा देश सक्षम है एक प्यार को स्वीकार करने के लिए, लेकिन उससे पहले अगर ये प्यार करती तो सचिन को भी बताना चाहिए था, हमारे देश के मुख्यमंत्री को, हमारे RAW को, या हमारे जैसे आते हैं प्रोसीजर से अप्लाई करके आना चाहिए था। ये क्या हुआ कि आप Nepal के थ्रू हमारे India में आ गई और India में आके अब दो महीने रह ली, जब आपके बारे में मीडिया ने उजागर किया तो आप फिर बता रही हैं कि मेरी लव स्टोरी थी। अब आप फ़ोन, अब टीवी चैनलों पे कह रही हैं कि वो मेरे चाचा थे जिनके साथ मैं नाच रही हूँ, मेरे पापा थे, वो मेरे भाई थे। तो स्टोरी कितनी बदलेंगी आप? मुझे नहीं लगता कि seema haider सच्चाई बोल रही है, seema haider बहुत झूठ बोल रही है। और हमारी एजेंसियों को चौकन्ना होना चाहिए क्योंकि पंद्रह अगस्त आ रही है और पंद्रह अगस्त पास में है, कोई ना कोई। और कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं जो कि क्रिकेट के लिए seema haider इधर आई है। तो मैं इन सब चीज़ों का तो मैं नहीं कहता, लेकिन इन चीज़ों का जरूर ख्याल रखें कि पंद्रह अगस्त हमारे देश में आ रही है और Pakistan पे ये जलते चूल्हे पे भी बैठ जाएं तो इन लोगों पे यकीन नहीं करना चाहिए, इनका यकीन नहीं होना चाहिए। क्योंकि seema haider ने एक झूठ, दो झूठ, तीन झूठ हमारी एसआईटी जो चीफ है वो कर रहे हैं, इसकी जांच कर रही है, उत्तर प्रदेश पुलिस कर रही है, IB कर रही है, RAW कर रही है, और <clears throat> इसको निगरानी में रखना चाहिए। मेरे ख्याल तो अब इसको घर भी नहीं छोड़ना चाहिए seema haider को। seema haider का प्यार इतना परवान नहीं चढ़ा है कि सन्नी देओल नहीं बन गई सीमा, seema haider की पहुंच गई India. और India अगर सन्नी देओल गया था तो उसकी एक स्टोरी थी, जेन्युइन थी। आपकी कोई स्टोरी हमें समझ नहीं आ रही है। आप तो गदर पिक्चर की शूटिंग के लिए सोच रही हैं कि मैंने करी है, लेकिन आपकी स्टोरी समझ में नहीं आ रही है। और Pakistan पे तो हमें कभी ट्रस्ट करना ही नहीं चाहिए, उन्होंने हमारे देश में इतना आतंकवाद फैलाया है और seema haider जैसी। और मैं Nepal बॉर्डर को भी कहूँगा, Nepal के प्रधानमंत्री को भी कहूँगा कि आप हमारे हिंदुस्तान में जो लोगों को छोड़ देते हैं, ये हमारी सुरक्षा के लिए, हमारे देश के लिए बहुत बड़ा खतरा है। इस खतरे को देखते हुए आपको अपनी चौकसी बढ़ानी चाहिए और हमारे देश में भी सुरक्षा व्यवस्था और एजेंसियों को इस पर काम करना चाहिए।
सर, इसी के साथ ATS इस पूरे मामले पर जांच कर रही है और सूत्रों के हवाले से तमाम बड़े खुलासे जो हैं वो भी हुए कि 700 से ज़्यादा चैटें डिलीट कर दी गई। इसी के साथ जो हमारे देश के भारतीय सेना के अधिकारी हैं उनको फ्रेंड रिक्वेस्ट जो है वो फेसबुक के माध्यम से seema haider की तरफ से भेजी गई। तो तमाम ऐसे सवाल हैं जो हर किसी के जहन में उठ रहे हैं। तो एज अ भारतीय आपको क्या लगता है कि seema haider को भारत में रखना चाहिए, क्या उन्हें नागरिकता देनी चाहिए या वापस उनके मुल्क Pakistan भेज देना चाहिए? जिस तरीके से उनके पति गुलाम हैदर का कहना है कि सीमा को वापस कर दीजिए, प्रधानमंत्री से बात की जा रही है, Pakistan धमकी भी दे रहा है कि सीमा को भेज दीजिए नहीं तो हम बॉम्ब ब्लास्ट या फिर जो है भारत के ऊपर हमला करेंगे। इस तरीके की धमकियां और गीदड़ भभकी जो है वो Pakistan दे रहा है।
देखिए, Pakistan से ना तो हम कल डरे थे ना आज हम डरते हैं। अगर seema haider सच्ची होती, सीमा पे हमें शक है, सीमा पे हमारा शक की सुई घूमती है क्योंकि हम इस देश से प्यार करते हैं और Pakistan की धमकियों से हम नहीं डरने वाले कि बम ब्लास्ट कर देंगे, गोलियां मार देंगे। ये तो, ये तो आप हमें पता नहीं कब से मारते आ रहे हो और कब से हमारे साथ करते आ रहे हो। बम्बई ब्लास्ट किया आपने, कितना किया और द-, कितने अंडरवर्ल्ड के 20 आतंकवादी आपने Pakistan में छुपाए हुए हैं। तो इन चीज़ों से हमें कोई डर नहीं लगता, लेकिन डर हमें मोहब्बत से लग रहा है। जो है seema haider मोहब्बत लेकर के आई है, मोहब्बत से कहीं हमें जख्म ना दे जाए, हमारे गांव वालों को जख्म ना दे जाए, हमारे देश को जख्म ना दे जाए। क्योंकि सेना को रिक्वेस्ट भेजने का क्या कि आप सेलिब्रिटी हैं, आप क्या हैं? जो <clears throat> हमने नागरिकता को मना नहीं है हमारे देश में, हमने अदनान स्वामी को भी नागरिकता दी है, वो Pakistan से है, उनकी बीवी बच्चे आज रह रहे हैं, इस देश में काम कर रहे हैं, इस देश के नागरिक हैं, नहीं जाना चाहते Pakistan. Pakistan एक भुखमरी की आग में है। तो seema haider की पूरी जांच होनी चाहिए, तब उन्हें नागरिकता हम देने के लिए मना नहीं कर रहे हैं। लेकिन प्यार में हमने जख्म बहुत खाए हैं, तो हम जख्म नहीं खाना चाहते हैं। सीमा जी, आपकी जांच होनी चाहिए और मैं एजेंसियों से भी और देश के प्रधानमंत्री से भी अपील करूंगा कि seema haider की कड़ी <clears throat> निगरानी की जाए और 15 अगस्त के बाद ही उसको बाहर, अगर वो दो-, निर्दोष है तो हमें सोचना चाहिए, विचार करना चाहिए, कमेटी बैठनी चाहिए और seema haider को देना चाहिए। लेकिन उसने तीन-तीन पासपोर्ट बनाए, दो-दो आधार कार्ड बनाए हैं, इसका क्या मतलब है? और आप चैटें डिलीट कर रही हो, हमारी सेना के जवानों को, सेना के ऑफिसरों को आप दे रही हैं। आप बोल रही हैं सचिन तेंदुलकर मुझे पसंद नहीं है, मुझे तो जो है विराट कोहली पसंद है। तो आप, आप कितनी स्टेटमेंट बदलेंगी? आप <clears throat> Sachin Tendulkar पसंद नहीं, अरे सचिन तो पसंद है जिसके साथ आप प्यार कर रही हैं, आप उसको छोड़ के विराट कोहली की तरफ चल दी। तो मुझे शक है कि seema haider Pakistan की, अ, मतलब जो ISI एजेंट हो सकती है और हमारी एजेंसियों को इतना हल्के में seema haider को नहीं लेना चाहिए, क्योंकि उसने बहुत से बयान बदले हैं, बहुत सी स्टाइल बदली और इंग्लिश मारती है और वो बोलती है मैं 5वीं पास हूँ, और वो सब मीडिया को, इंटरनेशनल मीडिया को इतना टैलेंटेड कर रही है। सचिन तो उसके आगे बच्चा है, मतलब <clears throat> उसने कैसे सचिन को मोहरा बनाया, सचिन को कैसे लेकर के वो इस में आई है। तो हमें प्यार से डर लग रहा है, थप्पड़ से डर नहीं लग रहा है, seema haider के आने से डर नहीं लग रहा है, हमें प्यार से डर लग रहा है कि प्यार में ये हमारे देश की खुफिया एजेंसी और कुछ लोग इसके साथ मिले ना हो, जो इससे मिले हुए हैं उनकी भी जांच होनी चाहिए, इसके मोबाइल की चैट डिलीट जो हुई है उसकी भी जांच हमें करनी चाहिए और इस पे भी हमें सख्त से सख्त कार्रवाई करनी चाहिए और इतनी जल्दी नहीं करनी चाहिए कि इसको नागरिकता दे देनी चाहिए। प्रधानमंत्री जी से रिक्वेस्ट कर रही है, राष्ट्रपति जी से रिक्वेस्ट कर रही है, तो हम भी इस देश के मुसलमान होने के नाते हम भी प्रधानमंत्री से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, हाथ जोड़ के प्रार्थना करते हैं कि अभी seema haider को इस देश में नागरिकता नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ये प्यार नहीं है सर, प्यार से डर नहीं, हमें थप्पड़ से डर है। जो परवेज मुशर्रफ ने, जो नवाज शरीफ साहब ने, जो इमरान खान ने जो जख्म हमारे देश को दिए, आज तक इस देश का मुसलमान नहीं भूला है, क्योंकि करके ये जाते हैं, सहना हमें पड़ता है। तो हमारे दिल से ये दुआ है कि नहीं, हमारे देश के प्रधानमंत्री इस पे विचार करेंगे और <clears throat> Modi ji बिल्कुल अभी इसे ना दें, इसकी पूरी जांच करें, एजेंसियां बिठाएं और जरूर ये ISI की एजेंट निकलेगी। Pakistan की ISI की एजेंट हो सकती है। हम ना Pakistan से कल डरे थे, ना आज डरे, ना डरने वाले हैं कभी। और <clears throat> जिस देश का प्रधानमंत्री narendra modi जैसा बब्बर शेर हो, उस देश के मुसलमान फख्र करते हैं अपने देश के प्रधानमंत्री पर। Pakistan के लोग भागते होंगे, हम अपने India पे प्राउड करते हैं, अपने India के प्रधानमंत्री पे प्राउड करते हैं और अपनी देश की एजेंसियों पे, अपने देश की RAW पे, ATS पे मतलब हम सलाम करते हैं उनको, उनकी कुर्बानियों को सलाम करते हैं और इसकी जांच होनी चाहिए, मेरा ये वादा है।
सर, आपको भी लगता है क्या कि सचिन मीणा की भी जांच होनी चाहिए इस पूरे मामले में, क्योंकि जो दावे किए गए थे कि Nepal में शादी की है हमने और मंदिर में शादी की थी, पर इसी के बाद ये भी सवाल खड़ा होता है कि मंदिर में शादी तो हिंदू करते हैं, पर अपने आप को मुसलमान बताने वाली seema haider ने मंदिर में शादी की, पर सच्चाई सामने आती है कि होटल में नाम बदल कर रहे और शादी जो है वो होटल के कमरे में की, तमाम ऐसी चीज़ें निकल कर सामने आती।
देखिए, शक की सुई यहीं घूमती है कि इसने, सचिन ने भी होटल में नाम चेंज करके अपना रूम बुक कराया और जाली नाम से कराया कि मेरी बीवी आ रही है, जबकि उसको बताना चाहिए था, अपना आधार कार्ड दिखाना चाहिए तो आप तो सच्चे थे, तो आपने क्यों झूठ बोला? और आपने शादी का भी झूठ बोला। पशुपतिनाथ मंदिर ने भी मना किया कि आपने शादी मंदिर में नहीं की, आपने एक कमरे में शादी की है। तो इन्हीं सभी चीज़ों को बयान देखते हुए सचिन के परिवार पे भी जांच होनी चाहिए, जिन्होंने ATS जाते हुए, पुलिस जाते हुए दरवाज़ा नहीं खोला। एक घंटे तक हमारी पुलिस गेट पे वेट करती रही, जब पुलिस ने कार्रवाई करी तब उन्होंने गेट खोला। तो इसके परिवार की भी जांच होनी चाहिए और इनके साथ कौन-कौन लोग इन्हें सपोर्ट कर रहे हैं, कौन-कौन लोग हमारे हैं जो इन्हें सपोर्ट कर रहे हैं, उनकी पर भी जांच होनी चाहिए।